मेरे फॉर्ण दबाके नोटिविशन आपको मिल सके और हर दिन कुछ ने कुछ नया सीखने को मिले क्योंकि हरी स्टुडेंट का कुछ नी कुछ अलग रहता है और मेरे साथ मेरी स्टुडेंट हैं जिनका नाम जान लेता हूं क्या नाम है और क्या नाम है और क्या पास कौन सी और दोस्त निकल रही है बहुत तगड़े से नेक्सम गाड़ी भी बहुत अच्छी है तो अभी आप फर्स्ट टे से लेके और सेवन डेज में क्या-क्या सीखा है अपने काफी कुछ सीखा है जैसे की थोड़ा तीज भूगी खाना नहीं खाया है नहीं खाना खाया है बट वह मास की वज़े हैं त्वहटा लीजिए कोई दिक्कत निये हैं अभी आगे से क्लच और ब्रेक का कॉंबिनेशन करना ओके और उसको गेर के साथ कैसे तीनों को कैसे कंबा गाइस ऐसे रास्तों में कार को कैसे चलाना है पहले गेर में करो गाड़ी को क्लस दबा के हां घबराओ मठ डरो मत राइट अखो राइट ने टकराएगा चेमबर जाओ धीरी से और राइट दबाओ अब यहां से आराम से लेफ बहुत धीरी धीरी निकालना है काटो लेफ एक टायर उस पे रखना है एक इस पे रखना जो नाली ए बीच में बनी है इसको बीच वाले टायरों के नहीं तो Kya है न हमें जो रही नाली crashed hybrid चलना चांग एसी situation हमेशा देना क्या आपके शेयार से कम से कम चार जाएंगे वह देख रहे decisions आइसे रोडों पे कौन से किर में चलना चाहिए से क्ला है। और बहुत ही केरफुल नजर हटी दुरगटना घटी राइट दबा के हलका सांग इस अब कच्छी रास्ते बारिश में तो यहां पॉस्बली नहीं निकलना बारिश में स्लीप कर जाएगी गाड़ी आपकी अगर आप कोशिश भी करोगे तो चिकनी मिट्टी गाड़ी यही तो सबसे बड़ी कमी है ना इतना अच्छा गाड़ी से ले जाईए गाड़ी आप आराम से घर पे खड़ी कर लीजेगा कला के ले लेंगे हम यही तो सबसे बड़ी कमी है ना इतना अच्छा कॉंफिडेंस होने के बाद भी खुद को ट्रेस्ट नहीं हो पाता है राइट वाला पैर थोड़ा सही करो उदर खिसकाओ और हलकस और अब ब्रिक पे पैर लेकिया हो ब्रिक पे लाओ अब एक्सलेटर पे ले जाओ ऐसे प प्वान बजा दीजिये हां गट स्पीड बढ़ाओ थोड़ा सा अधर ना नहीं है झारा सभी उसे लेफ्त है राइट यहीं से राइट ले लो जाने दो धरी दिरे और मारो अगा टू बस अभी से लेफ्ट लेना सब्सक्राइब बस आगे से राइट लेना है हलका रेस लेकर चड़ाई है और लेफ्ट दबाके ताकि सीवर का जो ढकन उस पे न टकराए वरना टायर कट जाएगा ठीक है हलकी रेस लो और लेफ्ट दबाके चड़ाईए ना आराम से गट वेरी गट अब यहां से आपको लेफ्ट लेना है समझ नहीं सिग्जग सीवर का ढकन खुलें ध्यान रखना पिछला टायर फस जाएगा ठीक है और पैर जैसे बता है वैसे रखना पूरा पैर लिटा देरी लिटाना नहीं है ऐसे वी शेप में ऐसे चलेगा आप ऐसे पैर रखती हो ऐसे नहीं रखना है समझ में आए राइट गट चलो जाओ बढ़ाओ अब यहां से फिर राइट लेना है जितने आएट आएगे जितने लेफ्ट आएगे एक भी छोड़ना नहीं आपको ठीक है यहां से राइट सिगनल हर मोड पे सिगनल हर मोड पे ब्रेक पे पैर कंपल सरी हो साइड मिरर जरूर रिकॉल करना चेक करना है ताकि आपको पता चल जाए आपके अगल बगल चल क्या रहा ह है चलो गड़ वेरी गड़ सीडी करो सारा खेली स्टेरिंग का है सिगनल लेफ्ट का मुझे बोलना न पड़े नी तुजी बार बार लेफ्ट अरे मैंने कहा है ना जिग्जाग करना तो जिग्जाग का मतलब क्या है लेफ्ट जाओगे फिल लेफ्ट जाओगे फिल राइ ते कान में हैटफोन लगा है पता भी नहीं चलेगा कब बोनेट पे बैठ गया हो यहीं से लेफ्ट सिगनल लेफ्ट हाँ लेफ्ट में सीवर के डखकन कुलें द्यान लखना गट फिर आगे से राइट सिगनल यहां पर सारी प्रैक्टिस हो जाती स्टेरिंग की एक्सेलेटर से ब्रिक बार क्लच की सिगनल की हॉन की ठीक है गट अभी सीरा चलना है आपको स्ट्रेट चलो बढ़ा के चलो थोड़ा स्पीट गट देखो दो देवी अजार इनको हॉन द बढ़ाओ थोड़ा सा चलो जाने दो लाश्ट में जाके आगे से लेफ्ट चलना है यह कुदादी गट्डे में अच्छी खासी बच रही थी बचाने बजाए कुदा दिया बचाना तब होता जब आप अपनी गारी लेफ्ट दबाती थोड़ा सा यह चीज समझनी पड़े था इसलिए तो करा रहा था ताकि आपको स्टेरिंग का आइडिया लग जाए कि लेफ्ट और राइट का टैन करते टाइम हमें कहा कहा देखना है किस किस पॉइंट पर है बाकी फर्स्ट डे के हिसाब से सेवन डेस के हिसाब से बहुत अच्छा सीखा ऐसा नहीं है अभी आ रेगुलर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी आपको जब गाड़ी निकालना स्टार्ट कर दोगे तो कोई दिक्कती नहीं निकालोगे तो हमेशा माइंड में डर बना रहेगा चलो जाओ रेस करो हलका जाने दो जहां से राइट जाना तो सिग्णल दो पहले हां दो लेफ्ट दबां के राइट कर लेकि हलका लेफ्ट दबा के रखो ताकि कि अगर सामने से भी कोई गाड़ी आ जाए मेरे कहने को कोई फाइदा ही नहीं वानी तुझी मैंने का लेफ्ट दबा आपने हाँ हाँ तो कर लिया लेकिन इस टेरिंग पर तो कोई आपने कलाकारी दिखाई नहीं वहाँ पर भी तो दिखाना चाहिए था ना हल्का लेफ्ट आओ अब यहां से सीधा जाना जिदर यह बाइक जा रही है कि आराम से हां कि अ कि बढ़ा हो थोड़ा सा स्टेरिंग लहरानी नहीं चाहिए नहीं तुझी थोड़ा सा अगर अलट रहेंगी ना इसको लेके तो दिक्कत नहीं आईगे थोड़ा सा अगर आप अलट रहेंगी कट जैसे जैसे राइट आस्था गया वैसे वैसे राइट जाना है आपको हमیशे अपने लेफट दबाखिए तब काटा करो आदत बनाओ시 ब्रिक पेड़ रख लो हॉन बजा दो और लेफटी रखो कर लेके हां यह एसे राइट में हमेसा इतनी जगे छोड़ दो कि अगर अचानक कोई मोड आ जाए और सामने से कोई फोर्मिलर आ जाए तो आपको ये ना सोचना पड़े कि गाड़ी मुझे दाएं बाएं दबानी है समझ गए और ये तभी हो पाएगा जब आप टर्निंग से 50 मिटर पहले विफोर प्लान करोगे माइंड करोगे कि मुझे करना क्या है गाड़ी की लंबाई चोड़ाई जो है उस हिसाब से अब लेफ्ट जाना तो लेफ्टी दबा के रखो हमें लेफ्ट जाना है तो अपना लेफ्ट ही रखो राइट जाना है तो भी लेफ्ट हमारी साइड है लेफ्ट ना की राइट ठीक है चलो गड़ वेरी गड़ बढ़ाओ जाने दो, good, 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 very good, बात बढ़िया, गजब, बढ़ाओ, speed, चलो, third gate डालो, close दबा के center में, बीचो बीच में, third gate डालो, very good, गजब, डिपर मारो इसको, हलका, brick लो, right ओको, थोड़ा right, पत्तर पड़ा इदर, एक, कांड कर दिया अपने, डिपर क्यों नहीं देती है, मड़ लेट दिया ना अपने, थोड़ा पहले देना चाहिए था, मैं इसलिए आप कोई छोटी छोटी बारीकिया गाइड कर रहा हूं कि कल को आपके साथ कोई हासा ना हो, गाड़ी आप रोड पे चलाओगी, नुकसान होगा, तो आपका होगा, है ना, बट मैंनी चाहता कि कोई नुकसान हो, ठीक है, चलो, आप भी दो मैटमों को भिड़वा देंगे आपस में, तो देखो एक दूसरी गाड़ी चल रही है, मैटम चला रही है, अभी आपको छोड़ देंगे उसी ग्राउंड में, चलो, जाने दो, तो गाइस नीतु जी ने बहुत गजब चलाया आज और अभी मैं इनको कार देने वाला हूँ, ठीक है, अभी यहाँ पर गाड़ी इनको में, ठीक है, समझ गई, जाओ, बाई बाई, जाओ, जी लो अपनी जिन्दगी, तो गाइस, मैंने नीतु जी को अभी गाड़ी फाइनली दे दिये, और यह अपना चलाने जा रही है, बटवीनों ने बंद कर दिया है गाड़ी, दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आए, तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बाक्स में ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगा, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, जैहिन बंदे मात्रम,